नमस्कार और सबका स्वागत है। आज हम पहला सेशन अपने Numerology कोर्स का करने जा रहे हैं। दो तीन चीजें हैं जो समझ लेना बहुत जरूरी है, क्योंकि मैं मानता हूं कि जितने लोग आज हम जुड़े हैं, हम सबने बेसिक कोर्स किया है और हम जब एडवांस कोर्स कर रहे हैं तो मैं ये मानता हूं कि हम में से हर कोई एक न्यूमरोलॉजिस्ट की तरह कार्य करेगा और इसे प्रोफेशनली सीख रहा है, क्योंकि हम एडवांस कोर्स करने जा रहे हैं। अपने अनुभव से कुछ चीजें मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं। देखिए, कोई भी विद्या हम सबके अंदर होती है, हमारे नंबर्स में होती है। क्लास करने से, किताब पढ़ने से हम उसे कर पाएंगे ये संभव नहीं है। कोई बात नहीं आ, सुषमा जी, आप ना वीडियोस देख लेना आ, जो भी यूट्यूब पे है बेसिक की। वैसे हम इसे इस तरह से कंसिडर करेंगे कि आ, सबको समझ में आए। ये विद्या कैसे हमें आएगी? दो चीजें हैं। पहली बात तो यह है कि जब यूनिवर्स को हम ये सिग्नल देते हैं कि हम ये विद्या सीखना चाहते हैं, तो यूनिवर्स आपको रिटर्न में ये विद्या देगा या नहीं, वो इस बात पे निर्धारित करते हैं कि आप यूनिवर्स को ये सिग्नल क्या देते हैं कि आप ये विद्या क्यों सीखना चाहते हो। क्या आप यूट्यूब पर बड़े-बड़े विज्ञापन और लोगों को खूब पैसा कमाते, उनके सेमिनार में सौ लोग और फीस से मल्टीप्लाई करके आपको ऐसा महसूस हो कि लोग कितना मोटा पैसा कमा रहे हैं, अगर ये सारी कैलकुलेशंस आपके दिमाग में चलती हैं तो आपको ना उस क्लास में रस आएगा और ना आप इसे सीख पाएंगे। तो फिर राज कैसे है, कैसे ये विद्या हमें आएगी? ये विद्या हमें आएगी जब हम यूनिवर्स को ये सिग्नल देंगे कि उसकी कायनात में, उसकी सृष्टि में हम इस विद्या को सीख के कंट्रीब्यूट क्या करना चाहते हैं। हम लोगों की जिंदगी में, हम इस प्लेनेट पे किस तरीके से एक पॉजिटिव चेंज, अच्छा चेंज लेकर आएंगे इसे सीखकर। अगर ये यूनिवर्स को हम सिग्नल दे देते हैं, सही सही सिग्नल, तो यूनिवर्स आपको ये विद्या निश्चित रूप से देगा। आप रात में सोएंगे और आपको आ जाएगा,
सर आवाज़ नहीं आ रही ठीक से।
आपको पता भी नहीं चलेगा कि आप पे ये विद्या कहाँ से आ गई। तो जो पहला पर्पज है, देखिए, जब आप अपने पैशन पर, जब आप अपनी कर्मों पर, जब आप अपनी इच्छाओं पर कोई कार्य करते हैं और उसमें सेवा का भाव होता है और उसे शिद्दत के साथ करते हैं, मेहनत के साथ करते हैं, ईमानदारी के साथ करते हैं, तो पैसा अपने आप आता है। पर अगर पैसा प्राइमरी है तो फिर प्रॉपर्टी डीलिंग, ट्रेडिंग या शेयर मार्केट वाले काम अच्छे होते हैं। आप लोगों को Numerology सिखाना या Numerology के प्रिडिक्शन देना लोगों को, तो फिर वो विनाशकारी हो जाता है, क्योंकि इसमें पैसा फॉलो करता है, प्राइमरी नहीं है। तो जब आप एक प्रार्थना के साथ इस कार्य को शुरू करते हैं, जब आप एक प्रार्थना के साथ ईश्वर से मांगते हैं कि ईश्वर मैं मुझे इस योग्य बनाए कि मैं लोगों के जीवन में कुछ कंट्रीब्यूट कर पाऊं, परिवार के जीवन में कुछ कंट्रीब्यूट कर पाऊं, और अंत में यदि आपकी इच्छा हो ईश्वर तो अपने जीवन में भी कुछ कंट्रीब्यूट कर पाऊं, तो निश्चित रूप से आप इस विद्या को पूरी तरह समझ जाएंगे। आप लोगों से मिलेंगे तो बिना बात किए आपको पता चलेगा कि उनकी इच्छा क्या है, उनके अंदर कमियां क्या है, क्या वो जीवन में अच्छा कर सकते हैं। तो इस एटीट्यूड के साथ, इस अनुभव के साथ, धन्यवाद की भावनाओं के साथ इस विद्या को सीखें। इस क्लास में कोई जिम-, कोई जल्दबाजी नहीं है, कुछ ऐसा नहीं है कि हमें इतने लेक्चर करने हैं, इतने दिन में खत्म करने हैं। जब तक आप लोग सेटिस्फाई नहीं होंगे हम ये क्लास करते रहेंगे। जब तक आप सबको ये नहीं लग जाता कि हम एक न्यूमरोलॉजिस्ट बन गए, हम ये क्लास करते रहेंगे। लेकिन जो आपका होमवर्क है उसे श्रद्धा के साथ आप जरूर करेंगे, ईमानदारी के साथ आप जरूर करेंगे, तो सफलता जरूर मिलेगी। मैं स्क्रीन शेयर करता हूं और हम कुछ ऐसा डिस्कस करने जा रहे हैं जो आपने Numerology में कभी सुना नहीं। सबको पहली स्लाइड दिख रही है?
जी।
देखिए, हमारे अस्तित्व में सारी चीजें जो हैं वो पांच एलिमेंट से मिलकर बनी है, पांच तत्वों से मिलकर बनी है। और ये पांच तत्व कौन से हैं? ये आकाश है, अग्नि है, वायु है, जल है और पृथ्वी है। क्योंकि जो सृष्टि है और जो ब्रह्मांड है, जो यूनिवर्स है, the basic building block of the universe are the numbers. Numbers are not invented, numbers are discovered. Before we know what numbers are, the universe always have the numbers. मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूं।
कि अगर आप सूर्य से चंद्रमा और सूर्य से पृथ्वी की दूरी नापने लगे तो पृथ्वी से चंद्रमा कितनी दूर है? अगर आप चंद्रमा को लें और चंद्रमा को थाली की तरह रखते रखते पृथ्वी तक पहुंचे तो 108 बार रखने पर आप पृथ्वी पर पहुंच जाएंगे। अगर आप इसे ऐड करें तो 9 नंबर आता है। ऐसे अगर आप ये जानना चाहते हैं कि सूर्य पृथ्वी से कितनी दूर है तो आप सूर्य को लें और एक थाली की तरह उसे रखते हुए पृथ्वी तक आ जाएं, 108 बार रखें तो आप पृथ्वी पर पहुंच जाएंगे। आप इंटरनेट पे इस कैलकुलेशन को आ, दोनों की डिस्टेंस और सन और मून का डायमीटर निकाल के कंफर्म कर सकते हैं। और ये ऋग्वेद में साढ़े पांच हजार साल पहले बताया गया। तो ये नंबर कितना आता है? ये 9 नंबर आता है। और ये इतनी खूबसूरत कैलकुलेशन है कि आप माइल्स में नापते हैं, आप किलोमीटर में नापते हैं, आप फीट में नापते हैं, ये रीडिंग किसी यूनिट पे डिपेंड नहीं करती। खूबसूरत यूनिट है। 9 का नंबर आ रहा है। ग्रहों की बात करें, 9 का नंबर आ रहा है। आप देखिए सारे पेड़, सारी पत्तियां, सारे ग्रह, उनकी गतियां, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, एटम, यहाँ पे सब कुछ गोल है। और गोल में आप कोई भी शेप ले लें, आप स्क्वायर ले लें, कोई भी ले लें, अगर आप उसके सारे एंगल्स को सम करें तो 360 आता है और 360 फिर से 9 आता है। तो इस सृष्टि को बनाने में 9 अंक का प्रयोग हुआ है। 9 से शुरू हुआ और ये उल्टा जाते जाते 1 तक पहुंचा और इस प्रकार 9 अंकों से सारी सृष्टि का निर्माण हुआ है। अगर एलिमेंट्स की टर्म में बात करें तो 3 गुण पैदा हुए, सत, रज, तम, और 5 एलिमेंट पैदा हुए, 7 सुर, 7 रंग पैदा हुई, 7 गंध भी होती हैं। हमारे जितने सेंसरी सिस्टम है उन्हें सबको 7-7 का अंक दिया गया है। तो ये 5 अंक है। आकाश जो सबसे महीन होता है, आंख से नहीं दिखता। दूसरा एलिमेंट होता है फायर, जिसे हम तेजस बोलते हैं, आंख से नहीं दिखता, क्योंकि आप सूर्य की रोशनी को, सूर्य की लाइट को नहीं देख सकते, आप केवल सूर्य से प्रकाशित वस्तुओं को देख सकते हो। Lightened object you can see, you can not see light. ऐसे ही आप एयर की बात करें तो एयर को आप फील कर सकते हैं टच से, बट आप देख नहीं सकते। पर दो एलिमेंट बिल्कुल फिजिकल हैं, वाटर और अर्थ। मैंने इनको ये सीक्वेंस में लिखा है, तो इनकी जो फिजिकबिलिटी है, जो इनकी डेंसिटी है, वो बढ़ती गई है आकाश से लेके अर्थ तक। ये 5 एलिमेंट हैं। और जैसे कि पिछली क्लास में भी हमने बात की थी कि कौन-कौन से प्लेनेट का कौन-कौन सा एलिमेंट होता है। पिछली बार हमने बात की थी कि जो सन होता है उसे एक नंबर से रिप्रेजेंट करते हैं और उसका प्राइमरी एलिमेंट आकाश होता है। जो मून है उसका प्राइमरी एलिमेंट आकाश होता है। जो जुपिटर है उसका प्राइमरी एलिमेंट आकाश होता है। तो शुरू के जो तीनों ग्रह हैं, है ना, one two three, sun moon Jupiter, ये बेसिकली आकाश तत्व के हैं, इसलिए ये सत तत्व का निर्माण करते हैं। जो इसके बाद के एलिमेंट हैं पांच, छह और आठ, मरकरी, वो आपका अर्थ एलिमेंट है, उसका प्राइमरी, वीनस का प्राइमरी एलिमेंट वाटर है, सैटर्न का एयर है और मार्स का फायर है। ये पिछली हमने जो इंट्रोडक्टरी क्लास की थी उसमें डिस्कस किया था और ये आप सब जानते भी हैं। पर किसी भी प्लेनेट का, जैसे मैंने बताया कि कोई एक सिंगल एलिमेंट नहीं होता, तो इनका जो सेकेंडरी एलिमेंट है सन का क्या है, वो तेजस है। तेजस मतलब जिसे आप अग्नि के रूप में जानते हो, जिसे आप फायर के रूप में जानते हो। तो सन का दूसरा एलिमेंट तेजस है, क्योंकि सन से लाइट आती है, लाइट को इकट्ठा करने से हीट पैदा हो जाती है। मून का क्या है, वाटर है, है ना, क्योंकि मून मन का प्रतीक है, इसका सेकंड एलिमेंट जल है। जुपिटर का सेकंड एलिमेंट क्या है, अर्थ है। मरकरी का सेकंड एलिमेंट क्या है, एयर है। वीनस का सेकंड एलिमेंट क्या है, अर्थ है। सैटर्न का अर्थ है और मार्स का भी अर्थ है। तो जैसे ही ये प्राइमरी एलिमेंट पृथ्वी तत्व से मिलते हैं तो ये सेकेंडरी एलिमेंट को जन्म देते हैं और आपके छह, सात, आठ, पाँच ये सारे इस तरह के ग्रहों का निर्माण हो जाता है। सन, मून एंड जुपिटर ये बेसिक एलिमेंट है, जो प्राइमरी एलिमेंट है, ये कहीं से आए नहीं है, ये जो ग्रह हैं प्लेनेट, इनसे फिर बाकी ग्रहों का निर्माण हुआ है एलिमेंट की मिक्सिंग होने की वजह से। अब कुछ लेटेंट एलिमेंट होते हैं जो सब ग्रहों में नहीं होते मगर जुपिटर में होते हैं ना। जुपिटर का जो एक लेटेंट एलिमेंट है वो क्या है, वो फायर है। तो जुपिटर में फायर भी होती है बट क्या है, वो लेटेंट होती है, छुपी हुई होती है। दूसरा कौन सा एलिमेंट है जिसमें लेटेंट एलिमेंट है और वो है आपका वीनस, और क्या है ये, ये भी फायर है। तो रज भी थोड़ा सा गर्म होता है और जुपिटर भी, क्योंकि अग्नि तत्व का ग्रह है तो उनमें फायर एक लेटेंट एलिमेंट के रूप में रहता है, प्राइमरी सेकेंडरी एलिमेंट के रूप में नहीं रहता। इसके बाद के जो दो ग्रह बचते हैं जिन्हें छाया ग्रह कहते हैं, उनके एलिमेंट क्या है, उनके एलिमेंट हैं आपके अपोजिट एलिमेंट। अगर आप देखें तो एयर और fire opposite element, water and earth. तो राहु के एयर और वाटर एलिमेंट है और केतु के फायर और अर्थ एलिमेंट है, और इन दोनों का जो लेटेंट जो हिडन एलिमेंट है वो है आकाश। तो इस प्रकार से सबसे पहले हमें इनके एलिमेंट्स के बारे में सीखना है। शुरू में आपको ये डाइजेस्ट नहीं होगा, पर इसे हम डिस्कस करेंगे और धीरे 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 जैसे क्लास आगे बढ़ेगी आप इसे समझने भी लगेंगे। अब आगे की जो स्लाइड मैं आपको बताने लगा हूं इसे बहुत ध्यान से सुनना है, और ये स्लाइड आपने ना कभी देखी होगी ना सुनी होगी। हम युगों की बात करेंगे जो इस जनरेशन में, जो इस पृथ्वी पर अलग-अलग युग चलते आए हैं, उनका संबंध किस प्रकार ग्रहों से है वो हम इसमें देखेंगे।
देखिए, हम सबसे पहला युग सतयुग मानते हैं। सतयुग एक ऐसा युग था जिसमें सत का बहुत प्रचार था। तो इसका जो प्राइमरी नंबर था सतयुग का वो वन था और सपोर्टिंग नंबर नाइन था। देखिए, सपोर्टिंग नंबर और ये नंबर अगर दोनों को आप सम करें तो ये हमेशा वन आएगा, है ना। तो इसे वन और नाइन को अगर आप सम करेंगे तो टेन आ गया, टू और एट को करेंगे टेन आ गया, थ्री और सेवन को करेंगे टेन आ गया, चार और छह को करेंगे टेन आ गया, फाइव एंड फाइव को करेंगे टेन आ गया। तो ये इसका प्राइमरी एलिमेंट है और ये इसका सपोर्टिंग एलिमेंट है, सॉरी नंबर है। तो ये प्राइमरी नंबर है और ये इसका सेकेंडरी नंबर है। तो सतयुग की अगर बात करें तो सन किस चीज का नंबर होता है? देखिए, सन जो होता है ना, एक नरिशिंग प्लेनेट है, पोषण करने वाला, हम सबको पोषण देने वाले, हम सबकी जीवन में इम्यूनिटी देने वाला कौन सा प्लेनेट है? सन है। तो सन है एक नंबर जो हमारा पालन करता है और सपोर्टिंग नंबर नौ एक फायर एलिमेंट है। तो आप देखेंगे कि सतयुग की जब समाप्ति हो रही थी, सतयुग जब अपने पीक पर पहुंचा, तो उस टाइम पर हिरण्यकश्यप नाम का एक आदमी था जो ईश्वर के विरुद्ध ही खड़ा हो गया। तो उसमें जब ईश्वर ने उसको नष्ट करने का जब उठाया तो वो नौ नंबर से पैदा हुए, यानी वो फायर से पैदा हुए, वो एक खंबे से पैदा हुए और उस खंबे से पैदा होकर उन्हें नरसिंह का रूप धारण किया और उस व्यक्ति से, उस नास्तिक व्यक्ति से, उस अत्याचार करने वाले व्यक्ति से ह्यूमैनिटी को, मानवता को उन्होंने निजात दिलाई, राहत दिलाई। तो वो जो समय था वो सतयुग का समय था। सतयुग के बाद त्रेता का समय आया। त्रेता में आपको पता है कि भगवान राम एक अवतार के रूप में हुए। तो उनका जो सपोर्टिंग एलिमेंट था वो आठ था। आठ किसका नंबर होता है? शनि का नंबर होता है। तो आप उनके जीवन में जो सपोर्ट देखेंगे वो किसी केवट मल्लाह का देखेंगे, उनके जीवन में आप किसी शबरी को देखेंगे, अनप्रिविलेज्ड लोगों को देखेंगे, उन कबीलों को देखेंगे जिन्हें लोग बानर कहते थे, है ना। वो बंदर थे ऐसा नहीं है, या उनकी पूंछ होती थी, पर उनके जो कबील कबीलों के नाम ऐसे थे, है ना, कि बानर कबीला उनको बोलते थे। तो वो कैसे लोग हैं? वो वो लोग हैं जो अनप्रिविलेज्ड हैं, जिन्हें लोगों ने त्याग दिया, जिन्हें लोग आदिवासी समझते हैं, पर सारे आठ नंबर को लेकर और पाप के खिलाफ, जुल्म के खिलाफ भगवान राम ने वो लड़ाई लड़ी। और उनका टूल क्या था त्रेता में? उनका टूल था इमोशंस।
उनसे ज्यादा मर्यादा वाला व्यक्ति ढूंढना मुश्किल है। वो पूरी तरीके से इमोशन ड्रिवन व्यक्ति थे। तो जब घर छोड़ने की बात आई तो भी उन्होंने दो नंबर को माना, जो माँ की जिद थी, जो एक दो नंबर जो आपका इमोशनल नंबर होता है, चंद्रमा का नंबर होता है, माँ का नंबर होता है, तो माँ की बात उन्होंने मानी। दो नंबर क्योंकि स्त्रीत्व का नंबर होता है, इमोशंस का नंबर होता है। जंगल में उन्हें पता है कि ये हिरण असली नहीं है, वो जान रहे हैं कि इस हिरण में कुछ गड़बड़ है, पर क्योंकि सीता जी कह रही हैं और उन्होंने कभी किसी इमोशंस को पीछे नहीं डाला, वो उसके लिए भी चल देते हैं। और श्री राम जब जीवन छोड़ते हैं तो, तो भी वो जल समाधि लेते हैं, तो जल का ही उनका जीवन है। तो त्रेता में जो नंबर का पेयर था वो दो और आठ था। फिर द्वापर आया, द्वापर में कौन कौन से नंबर थे? तीन और सात। सात नंबर आपका केतु का नंबर होता है। तो अगर आप द्वापर की सारी कहानी देखेंगे तो वो केतु का नंबर है। आप देखिए केतु क्या है, एक युद्ध स्थल भी है। तो ये दुनिया का पहला ऐसा वाक्य था, दुनिया का अकेला एक ऐसा किस्सा है, एक ऐसी घटना है। आप देखें, आपको धर्म उपदेश कहाँ मिलता है? आपको धर्म उपदेश मिलता है मंदिरों में, सत्संग में। पर यहाँ पे जो धर्म उपदेश मिल रहा है कहाँ मिल रहा है? युद्ध की भूमि में। क्या कोई समझ सकता है, क्या कोई मान सकता है कि जहाँ लोग लड़ने के लिए तत्पर खड़े हैं, धनुष बाण लिए हुए, चारों तरफ लोग लड़ने को आतुर हैं, और विश्व का सबसे बड़ा उपदेश उस युद्ध भूमि में पैदा हो गया, यही केतु है। आप देखें भगवान कृष्ण लेटे हैं और एक तीर उनके पैर में आके लगता है और उनकी मृत्यु हो जाती है। तीर क्या है? केतु है। जब द्वापर का अंत हो रहा था और कलयुग आ रहा था, जन्मेजय की आप कहानियाँ सुनते हैं तो वो सारी सर्पों की, नागों की कहानियाँ हैं, है ना। नाग आके ऐसे नागों का यज्ञ होता है। नाग क्या है? केतु है। तो सारी जो चीजें आपको मिलती हैं वहाँ पे, वो सारी केतु की चीजें मिलती हैं। और भगवान कृष्ण क्या है? स्वयं तीन एलिमेंट हैं। आप देखें नरसिंह अवतार हुए, उन्होंने कोई ज्ञान की बात किसी को नहीं बताई। भगवान श्री राम आए तो उन्होंने अपने जीवन से, एक मर्यादा भरे जीवन से लोगों को शिक्षा दी, कोई उपदेश नहीं दिया। लेकिन भगवान कृष्ण जो जुपिटर के रूप में आए थे, उन्होंने लोगों को गीता का उपदेश दिया। उन्होंने, क्योंकि तीन नंबर एयर का एलिमेंट है, बेसिकली तीन नंबर, सॉरी आपका जो है वो जुपिटर का एलिमेंट है, तो उन्होंने लोगों को सेंस ऑफ डिस्क्रिमिनेशन से, उपदेश से, जुपिटर क्या एक मेंटोर है, तो क्या भगवान कृष्ण ने कोई हथियार उठाए, भगवान राम की तरह लड़ाई लड़ी? नहीं, बस वो एक मेंटोर थे। तो द्वापर को किन किन नंबरों ने ड्रिवन किया? तीन और सात ने ड्रिवन किया। अब सबसे महत्वपूर्ण जो नंबर है वो कलयुग के नंबर है। तो कलयुग का सपोर्टिंग नंबर है सिक्स।
अब इस चीज को ध्यान से समझें। सिक्स नंबर किसका होता है? सिक्स नंबर वीनस का होता है। और वीनस क्या है? वीनस लग्जरी है। वीनस क्या है? वीनस फैमिली है। वीनस क्या है? वीनस प्रेम है। और अपने उच्चतम रूप में कुंडली के बारहवें घर में वीनस क्या है? वीनस भक्ति है। और इसका प्राइमरी एलिमेंट क्या है? राहु। तो आप देखिए दुनिया की जितनी खोज हुई वो सारी कब हुई? कलयुग में हुई। बारूद की खोज हुई कब हुई? कलयुग में हुई। इंजन की खोज कब हुई? कलयुग में हुई। हवाई जहाज की खोज कब हुई? कलयुग में हुई। ये सब राहु है। इलेक्ट्रिसिटी की खोज कब हुई? कलयुग में हुई। और जैसे जैसे एआई का आप देख रहे हैं, ये सब राहु है बेसिकली। आप देखें, आप टीवी पर ऐड देखिए, है ना, राहु को हम टॉयलेट का प्रतीक मानते हैं। ये ह्यूमैनिटी पहली बार हर आदमी अपने बाथरूम को, अपने टॉयलेट ब्लॉक को सुंदर बनाने में लगा है, है ना। आप अगर ऐड भी देखेंगे तो वहां पे ऑटोमेटिक टॉयलेट्स आपको नजर आती हैं। तो ये राहु का काल है। और लग्जरी कितनी बढ़ गई है। आप देखें कि शुरू में लग्जरी लोगों की जिंदगी में बड़ी कारें या बड़े अच्छे घर बहुत कम लोगों को मिलते थे। आज की तारीख में हर व्यक्ति को आप देखिए, हर व्यक्ति के पास एक लग्जरी गाड़ी आपको नजर आएगी, मतलब ज्यादातर लोगों के पास। तो राहु और वीनस इतना ज्यादा बढ़ा है कलयुग में, मगर इसमें एक पॉजिटिव पॉइंट है। पॉजिटिव पॉइंट क्या है कि वीनस भक्ति का प्रयोग प्रतीक भी है। सतयुग में अगर आप देखें तो वहां पे एक नंबर था, तो वहां पे नौ नंबर था, तो वहां पे आप धर्म के नाम पे मोक्ष को प्राप्त होते थे। त्रेता में आठ नंबर था, दो नंबर था, आप सेवा के रूप में मोक्ष को प्राप्त होते थे। द्वापर में सात नंबर था, तीन नंबर था, आप ध्यान मेडिटेशन से मोक्ष को प्राप्त होते थे। कलयुग में क्योंकि छह नंबर है, तो मोक्ष पाने का एक ही रास्ता है, प्रेम और भक्ति, है ना। तो कलयुग में अगर कोई मोक्ष को पाना चाहता है तो उसे वीनस के उच्चतम रूप यानी कि शुक्र के उच्चतम रूप भक्ति पे जाना पड़ेगा। और जो चार नंबर है, जो राहु है, वो ये बताता है कि इस युग में जब चुनौतियां भी ज्यादा हैं, अगर कोई व्यक्ति मोक्ष के रास्ते पे जाता है तो सतयुग में एक हजार साल तक तप का जो फल, फल होता था, कलयुग में एक दिन की भक्ति का वो फल मिलता है। किससे? जैसे सतयुग में आप बैलगाड़ी से चलते थे, कलयुग में आप प्लेन से चलते हैं। तो हर चीज की गति बढ़ गई है, पाप की गति बढ़ गई है, पुण्य की गति बढ़ गई है, भक्ति की। तो अगर आप देखें तो कलयुग का ये समय इतनी सुंदरता का समय है, हर हिसाब से इतना अच्छा समय है, इतने ज्यादा सपोर्ट सिस्टम का समय है कि जब मानव के पास ये सपोर्ट सिस्टम कभी नहीं रहा। लेकिन अगर आप इल्यूजन में फंसेंगे, क्योंकि राहु एक दोधारी तलवार है, ये इल्यूजन भी है, तो कलयुग ही एक ऐसी जगह है जब आप एआई को, जब आप प्लास्टिक को, जब आप मोबाइल बनाने वाली कंपनीज को, जब आप बैटरी बनाने वाली कंपनीज से इतना पॉल्यूशन फैला लेंगे कि ये सृष्टि कलयुग के बाद अगर हम नहीं चेते तो इस सृष्टि का विनाश हो जाएगा और जहाँ से मनुष्यता खत्म हो जाएगी। इसके बाद क्या होगा? इसके बाद आएगा मरकरी, और मरकरी का जो कॉम्प्लीमेंट्री सपोर्टिंग नंबर होता है वो भी मरकरी ही होता है। तो मरकरी एक कैसा समय होता है? मरकरी जब केवल और केवल मरकरी इस पृथ्वी पर रहता है तो इस पर जीवन नहीं होता। आप देखें हमारा प्लेनेट जो है वो साढ़े तीन करोड़ साल बना पहले बना, मनुष्यता उस पर लगभग दो लाख साल पहले आई है। उससे पहले का जितना भी समय है वो नो मैन का टाइम था। स्टार्टिंग में ये बंजर प्लेनेट था, फिर यहाँ पे बारिश शुरू हुई, जल आया, फिर वनस्पति आई, फिर सारी चीजें आई। तो ये जो टाइम होता है ये होता है मरकरी का टाइम। तो मरकरी का टाइम उसके बाद आएगा कलयुग के बाद, जब पृथ्वी पर जीवन नहीं होगा, जीवन फिर से हरा भरा होगा और फिर से सतयुग की शुरुआत होगी। और ये इसी प्रकार से ये नौ नंबर अपना खेल ऐसे ही दिखाते रहते हैं हर युग में। इन नंबरों के हिसाब से समय बदलता रहता है, चुनौतियाँ बदलती रहती हैं, भक्ति का मोक्ष का तरीका बदलता रहता है। तो जिस युग में आप इस विद्या को पढ़ रहे हैं, जिस युग में आप जी रहे हैं, अगर आप नंबरों के हिसाब से अपने कर्मा का अलाइनमेंट कर लेंगे, अगर नंबर के हिसाब से आप अपनी जीवन शैली को बना लेंगे, तो आप अपने जीवन में अपने कोई भी लक्ष्य रखा है, पैसा कमाने का रखा है, मोक्ष का रखा है, जीवन में सुख शांति का रखा है, लग्जरी का रखा है, तो वो आपको लक्ष्य जरूर प्राप्त होगा अगर आप अपनी डेट ऑफ बर्थ और अपने जीवन में आने वाले नंबर्स की बेसिक इंस्टिंक्ट को, बेसिक डिजायर को पहचान लेंगे, कैरेक्टरिस्टिक को पहचान लेंगे और ये आप समझ जाएँगे कि नंबर आपसे क्या करवाना चाहता है, तो निश्चित रूप से सफलता आपको जीवन में मिलेगी। तो अगर आप देखें तो आपका यूनिवर्स, आपकी गैलेक्सीज, आपका सोलर सिस्टम, आपका स्टार्स, आपके प्लेनेट, आपकी सारी क्रिएशन, आपकी बॉडी, आपके बॉडी के एक ऑर्गन, आपके टिश्यूज, आपके सेल्स, सब पाँच एलिमेंट से मिलकर बने हैं। कौन-कौन से? आकाश, अग्नि, वायु, जल और पृथ्वी। अब थोड़ा सा ह्यूमन एग्जिस्टेंस की बात करते हैं, हमारी चेतना की एग्जिस्टेंस की बात करते हैं। तो देखिए, एक पावर थी सेल्फ कॉन्शियसनेस, जिसे आप एक नंबर भी कह सकते हैं। उस सेल्फ कॉन्शियसनेस ने, उस ईश्वर ने, उस परम ईश्वर ने क्या किया कि सृष्टि का निर्माण किया और उन्होंने जो सबसे पहली आत्मा के ऊपर जो लेयर चढ़ाई उसे हम बोलते हैं आनंदमय कोश। तो आत्मा पहली लेयर में आई शरीर की, आनंदमय कोश में। फिर उसके बाद विज्ञानमय कोश की दूसरी लेयर आई, फिर मनोमय कोश की तीसरी लेयर आई, फिर प्राणमय कोश की चौथी लेयर आई और फिर अन्नमय कोश की पांचवी लेयर आई। और इस प्रकार आज हम इस शरीर के साथ पांच की पांच लेयर के अंदर, पांच शरीरों के अंदर बैठे हुए हैं। जैसे पांच एलिमेंट हैं, ऐसे ही आपके पांच शरीर भी हैं। तो आनंदमय कोश की अगर बात हम करें तो जो सबसे पहला जो खोल आत्मा के ऊपर चढ़ा आनंदमय कोश ईश्वर से अलग होने के बाद, तो उसका जो तत्व था वो आकाश था। इसके बाद विज्ञानमय कोश, जो अगला उसके ऊपर कोश या बॉडी या शीथ जो आई आत्मा के ऊपर, वो विज्ञानमय कोश थी। इसके क्या क्या एलिमेंट थे? दो एलिमेंट थे, एक आकाश और एक तेजस। तो इस प्रकार हमारी जो विजडम बॉडी होती है, जो विज्ञानमय कोश होता है, उसके ऊपर आपके दो एलिमेंट होते हैं। फिर नेक्स्ट आया मनोमय कोश। तो मनोमय कोश तीन एलिमेंट से मिलकर बनता है। एक और लेयर चढ़ी आत्मा के ऊपर शरीरों की, और ये हो गया आकाश, तेजस एंड एयर। फिर आया आपका प्राणमय कोश। प्राणमय कोश जिसके चार एलिमेंट होते हैं, आकाश। और अब मैंने फायर क्यों लिखा? मैंने फायर यहां पे इसलिए लिखा कि अब ये कॉस्मिक बॉडी नहीं है। प्राणमय कोश इस पृथ्वी पर पलने वाला शरीर है, क्योंकि जल इसका एक तत्व है, है ना। जल क्योंकि ट्रांसपेरेंट होता है, पानी, वो पानी को आप देख नहीं सकते, पानी के पार दिख जाता है आपको। तो इसके चार एलिमेंट हो गए। और अब क्योंकि ये फिजिकल बॉडी थी तो हमने तेजस को फायर बोल दिया कि तेजस जैसे ही पृथ्वी पर आता है तो फायर बन जाता है। इस प्रकार से आपका प्राणमय कोश चार तत्वों से मिलकर बना था, और ये आ गया अब अन्नमय कोश जिसमें हम सब रहते हैं, जो हमारा शरीर है। तो अन्नमय कोश में आप देखें तो इसके पांच एलिमेंट हो गए, पूरे पांच एलिमेंट और नौ नंबर जिनसे हम मिलकर बने हैं। वो क्या क्या है? आकाश है, अग्नि है, वायु है, जल है और पृथ्वी है। ठीक है, तो इस अन्नमय कोश के अंदर रहता है प्राणमय कोश, प्राणमय कोश के अंदर रहता है मनोमय कोश, मनोमय कोश के अंदर रहता है विज्ञानमय कोश, विज्ञानमय कोश के अंदर रहता है आपका आनंदमय कोश। और जब इन सारे एलिमेंट्स से, सारे तत्वों से हमारा शरीर छूट जाता है तो हम फिर से मोक्ष के रास्ते पे परम ईश्वर के साथ जाके फिर से एक हो जाते हैं, है ना। हमारे शास्त्रों में इसे हमने कारण स्थूल और कारण सूक्ष्म और स्थूल शरीरों से भी कहा है। तो स्थूल शरीर कौन से होते हैं? स्थूल होते हैं अन्नमय और प्राणमय।
सूक्ष्म कौन सा होता है? मनोमय कोश। और कारण शरीर कौन सा होता है? विज्ञान में और आनंदमय को मिला के हम कारण शरीर कहते हैं। तो इस प्रकार आत्मा के ऊपर जो इतने शरीर आए हैं, ये भी हमारे नंबर्स, हमारे एलिमेंट्स की वजह से आए हैं। थोड़ी सी ये चीजें हैं, हालांकि बहुत रेलिवेंट नहीं है हमारे कोर्स से, पर फिर भी मैं आपको बता देता हूं कि अन्नमय कोश के पांच पार्ट होते हैं। क्या होता है? आपके हाथ पैर होते हैं, आप जो खाते हैं और जो आप एक्सक्रीट करते हैं, है ना, तो एक आपका हो गया अंदर आने का सिस्टम, मलमूत्र जैसे निकलता है, बाहर जाने का सिस्टम, दो हो गया, है ना। <clears throat> और आपके जो है कहां कहां से निकलता है? पसीना निकलता है जैसे लिक्विड। तो जो शरीर में इनलेट आ रहा है और जो शरीर में आउटलेट जा रहा है, इन सबको मिला के हमारे अन्नमय कोश के पांच पार्ट आते हैं। फिर अगर हम बात करें प्राणमय कोश के, तो प्राणमय कोश में पांच प्रकार की वायु होती है, प्राण, उदान, समान, अपान, बयान। इसके विषय में हम फिर किसी दिन बात करेंगे कि किस प्रकार से ये वायु हमारे, है ना, प्राण हमारे अंदर जाता है और समान हमारे पेट को दिखाता है, अपान हमारे जो खाने में से एक्सट्रैक्ट निकलते हैं, गंदी वायु को बाहर निकालता है, व्यान हमारी ऑक्सीजन को लेके हमारी सारी जितनी भी सेल्स हैं, कोशिकाएं हैं, उनको खाना देता है, और उदान हमारा ऊपर की तरफ चल के हमारे चेहरे को, हमारी भौं, हमारी आंखें, आंखों के मोमेंट और हमारे ब्रेन में जो भी चीजें होती हैं उसको वायु देता है। इस प्रकार से पांच प्रकार की वायु हमारे प्राणमय कोश में रहती है। मनोमय कोश की अगर बात करें तो जो पांच जो आपकी सेंसरी सिस्टम्स हैं, क्या क्या है? आंखों से हम देखते हैं, कानों से सुनते हैं, नाक से हम स्मेल करते हैं और मुंह से हम टेस्ट करते हैं और पूरी बॉडी से हम टच करते हैं। तो ये पांच तरह का जो सेंसरी सिस्टम है, ये बेसिकली किसे सिग्नल देता है? मनोमय कोश को देता है। मन इनसे सिग्नल लेता है। कोई देखता है मन तो उसे कुछ फील होता है, कुछ खाता है टेस्ट आता है तो फील आता है, कुछ सुनता है तो उसे कुछ फील आता है। तो सारी जो चीजें हैं हमारी फीलिंग्स, वो कहाँ पे मनोमय कोश में आती है और हमारी पांच इंद्रियों से आती है। विज्ञान में कोश क्या होता है? विज्ञान में कोश, मनोमय कोश जो महसूस करता है, जो सेंसरी डेटा यहाँ से उठाता है, तो वो दे देता है विज्ञान में कोश, विजडम बॉडी को, वो उस पर एनालिसिस करता है। उसके पांच पार्ट हैं, मन, चित्त, बुद्धि, अस्मिता और अहंकार, है ना। शास्त्रों में से चार भी कहा गया है, तो पीछे के बीस मिला के और चार, ये चौबीस प्रवृत्तियां हमारी बताई गई हैं जो हमारे अस्तित्व के साथ आती हैं, पर मैं इन्हें पांच मानता हूं क्योंकि अस्मिता और अहंकार दो अलग अलग चीजें हैं। तो इस प्रकार से जो चीजें, मनस क्या है? मनस है आपका जो आपका मन से जो इनपुट आ रहा है उसमें जाता है। चित्त क्या करता है? उसमें चित्त में ना स्टोर हाउस है सबकॉन्शियस माइंड, उसमें बहुत सारे पुराने संस्कार पड़े होते हैं, तो पुराने संस्कारों के साथ मैच करता है। किसी को आपने देखा तो वो मैच करेगा इसकी शक्ल किससे मिल रही है, अच्छा तुम तो फलाने हो, आपने कोई सुंदर लड़की देखी या सुंदर खाना खाया तो बुद्धि क्या करेगी, उससे एनालिसिस करेगी, चित्त में से पुराने संस्कार निकलेंगे और बुद्धि कहेगी चलो ये कर लेते हैं, ठीक है। फिर आपको अहंकार रोकेगा। अस्मिता क्या होता है? अस्मिता होता है जब अपने अस्तित्व के लिए लड़ते हैं, मतलब सेल्फ प्रिजर्वेशन। और अहंकार क्या होता है? सेल्फ प्रिजर्वेशन नहीं, पूरी दुनिया में छाना, अपनी रक्षा नहीं करना, है ना, एक्सप्लोर करना, पूरी दुनिया पे छा जाना, ये अहंकार। ये सारी की सारी अगर पतंजलि योग सूत्र को आप पढ़ें अपने मोबाइल में, आप उसका ऐप जरूर डाल लें, मेरे जीवन के और मेरे दिल के बहुत करीब है पतंजलि योग सूत्र। उसमें जो चीजें आपको देखने को मिलेंगी उनसे आपका जीवन ही बदल जाएगा। तो पतंजलि ने ही ये मन, चित्त, बुद्धि और अहंकार की अवधारणा दी थी। पर ये सारे हमारे क्या आते हैं? विज्ञान में कोश में आते हैं। और विज्ञान में कोश कितने एलिमेंट से मिलकर बना है? दो एलिमेंट से मिलकर बना है। इसके बाद क्या आता है आपका? आनंदमय कोश। आनंदमय कोश क्या है? आनंदमय कोश को इनपुट कौन देता है? विज्ञानमय कोश देता है। और वहां से क्या आता है? आनंद, प्रेम, है ना, वसुधैव कुटुंबकम, दानशीलता, और जिसे हम एक्सटेसी कहते हैं, परम आनंद। ये सब चीजें कौन महसूस करता है? ये हमारा आनंदमय शरीर महसूस करता है, ठीक है। तो आनंदमय शरीर किस पे रिस्पॉन्ड करता है? या तो आत्मा को सुख महसूस होता है या दुख महसूस होता है। कहां से आती हैं सारी चीजें? ये आती हैं हमारी विजडम बॉडी से, यानी कि प्राण में, प्राण में कोश से। विज्ञान में कोश क्या है? It is the storage material of mental cell, है ना। जो भी पुराने संस्कार हमारे घुसे पड़े हैं, कहाँ मिलते हैं आपको? विज्ञान में कोश में। और मनोमय कोश किस पे इनपुट करता है? सेंसरी, जो आपके सेंसर उसे बताते हैं। जब आप योगासन करते हैं तो उसका इनपुट भी आपके मनोमय कोश तक जाता है। आपके इमोशंस जितने हैं उनका इनपुट भी आपके मनोमय कोश तक जाता है। आपका जो एनवायरनमेंट है, क्योंकि आपके माइंड को चेंज करता है, उसका इनपुट भी आपके मनोमय कोश तक जाता है। और आपका जो मेडिटेशन है वो भी आपका मनोमय कोश तक जाता है। प्राणमय कोश की बात करें तो केवल होम्योपैथी जितनी भी विधाएं हैं उसमें होम्योपैथी आपकी, क्योंकि होम्योपैथी के अंदर पोटेंसी होती है, दवाई नहीं होती, वो आपके प्राणमय कोश तक जाती है। हीलिंग्स की जितनी विधियां हैं प्राणमय कोश तक जाती हैं। प्राणायाम जो आप करते हैं वो आपके प्राणमय कोश तक जाते हैं। योगासन आपका जाता है, और आपके वातावरण से संबंधित जो चीजें हैं वो भी आपके प्राणमय कोश तक जाती हैं। अन्नमय कोश किस पे करता है? नेचुरल कॉल्स, है ना, जो भी हमें मलमूत्र त्याग करने की इच्छा है, छींक है, जम्भाई है, ये सारी चीजें हैं, नींद है, सर्केडियन रिदम्स हैं, ये किसके साथ जुड़ी हैं? आपकी फिजिकल बॉडी के साथ जुड़ी हैं। योगासन जब आप करते हैं, यस, फिजिकल बॉडी इस पर रिस्पॉन्ड करती है। मेडिसिन सिस्टम चाहे जितने हो, एलोपैथी हो, आयुर्वेदिक हो, और शरीर पे कहीं कोई घाव हो जाए, कोई चोट लगे, या आप शरीर को जिम वगैरह में कहीं लेके जाएं, कहीं शरीर पे जो भी प्रतिक्रिया होगी, क्रिया होगी, उस पे अन्नमय कोश रिस्पॉन्ड करता है और ऑफ कोर्स वातावरण पे आपके रिस्पॉन्ड करता है। तो इस प्रकार ये हमारा अस्तित्व है जो इस सृष्टि में बनने के बाद कैसे नौ नंबर और पांच एलिमेंट और कैसे अलग-अलग युग की साइकिल इस दुनिया में आई, ये सारी घटनाएं हमें कहाँ से पता चलती हैं? ये पता चलती हैं अपने, जिसे आप बोलते हो Vedic Numerology. ठीक है, तो ये चीज इसलिए आपको बताई और ये आपका बेस है। अगर ये सारी चीजें आपको समझ में आती हैं, अगर आपको नंबर्स के एलिमेंट समझ में आते हैं, अगर आपको नंबर्स के रिलेशन समझ में आते हैं अपनी पांच शरीर अपने अस्तित्व के साथ में, तो जो आपकी Numerology है ये आपके लिए कोई बहुत बड़ा विषय नहीं रह जाता है।